Hi guys, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं Rachna Pathak. तो आज के इस वीडियो में ना मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं अपना hostel room tour and इसका ना पार्ट वन मैं ऑलरेडी आप लोग के साथ बहुत दिन पहले ही ना शेयर कर चुकी हूँ। एंड आज ना मैं पार्ट टू आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। एंड उस वीडियो को ना आप लोगों ने बहुत ही ज़्यादा प्यार दिया एंड आप लोग ना उस वीडियो में बहुत ही ज़्यादा प्यारा प्यारा सा कमेंट कर रहे थे कि दी एक और वीडियो लेके और पार्ट टू इसका लेके आओ hostel room tour का। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों की डिमांड पे एक और वीडियो शूट किया जाए। एंड हाँ, पहले से ना हम लोग अपने room में ना बहुत कुछ चेंजेस किए हैं। पहले मतलब इतना सब कुछ नहीं किए थे, जिस टाइम मैं न्यू न्यू hostel में आई थी ना बहुत कुछ नहीं था, बट अभी हम लोग बहुत चेंजेस किए हैं। तो वही सब मैं आपको आज दिखाने वाली हूँ। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So without any further let's get started. तो ये है मेरा room. room ज़्यादा कुछ नहीं दिखाने का, <laughs> ये पूरा नहीं खुलता है क्योंकि आगे पीछे अभी सामान है, उसको थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा। तो गाइस room में ऐसे एंटर करते ही आपको यहाँ पे मिल जाता है एक प्यारा सा टेबल रखा हुआ है जो कि हम लोग को मिला था hostel की तरफ से ही। एंड यहाँ पे एक पानी की बॉटल एंड एक दो ग्लास एंड सामने में ना आपको कुछ इस तरीके का बोर्ड मिल जाता है। एंड पूरे room में ना एक ही बोर्ड है एंड जस्ट बोर्ड के नीचे मेरा एक प्यारा सा बेड आपको मिल जाता है जिसमें कि मैं बहुत कम टाइम ही आराम करती हूँ। बहुत मखमल सा बेड है। पूरे दिन तो मैं गधे की तरह काम करती रहती हूँ, बस रात को यहाँ पे चैन की सुकून की नींद सोती हूँ छः सात घंटे बस, उससे ज़्यादा मैं नहीं सोती पूरे दिन। गधा की ज़िंदगी है यार, कैसे सो सकती हूँ मैं। एंड मेरे बेड पे आप देख सकते हो मेरा टुक टुक एंड मेरी कुकी। बोल दो हाय हाय, एक लाइक कर दीजिएगा कुकी के लिए। इसके ऊपर में ना ये मेरी दी चिपकाई हुई है, आप देख सकते हो, कुछ मोटिवेशनल है। एंड वहाँ पे मेरा हेडफोन आप देख सकते हो। और यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा ये ब्लैंकेट रखा हुआ है, जैसा कि आप सबको पता है ठंडी का मौसम है इसलिए। एंड इस एरिया की बात अब कर लेते हैं। तो ये एरिया आप देख सकते हो, यहाँ पे एक बड़ा सा विंडोज़ आपको मिल जाता है।
बड़ा सा नहीं है, छोटा सा है।
हाँ सॉरी, छोटा सा है। एंड इसको खोलने से ना कोई हवा नहीं आती है, बहुत अजीब विंडोज़ है। गैस चूल्हा आपको दिख रहा होगा, वहाँ पे खाना बनता है। तो कुछ नहीं है, बस गर्मी के मौसम में ना वो किचन से थोड़ी बहुत हवा आती है और कुछ नहीं, तो ये बंद ही रहता है क्योंकि बाहर की शोर मतलब जिससे कि नहीं आए, इसलिए मैं हमेशा इसको बंद करके रखती हूँ। एंड ये जो है ना एरिया, ये मेरा फेवरेट एरिया, यहाँ पे बैठ के मैं अपना स्टडी करती हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे पेन when है और यहाँ पे दो सैनिटाइज़र है जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है भाई आजकल। और यहाँ पे मेरा प्यारा सा लैपटॉप रखा हुआ है। एंड यहाँ पे जो भी नोटबुक एंड बुक्स रखे हुए हैं ना, वो सब मैं जो डेली पढ़ती हूँ ना, बस वो रखा हुआ है। एंड यहाँ पे अभी जो मैं ये वॉच पहनी हूँ ना, वो आया था मेरा दो दिन पहले, सो वो है ये। एंड ये चेयर जिस पे कि मैं अपना पढ़ाई करती हूँ। पहले मैं बेड पे पढ़ाई करती थी, बट होता है ना वैसे ही मैं पूरे दिन थकी रहती हूँ वीडियो शूट करके, पढ़ाई करके, तो नींद आ जाती है बहुत जल्दी, इसलिए ना मुझे चेयर लेना पड़ा। सो ये सब hostel की तरफ से मुझे नहीं मिला है, ये सारा कुछ मैंने खुद से ख़रीदा है। सो आप देख सकते हो। अब आ जाते हैं इस साइड, मतलब मेरी रूममेट की तरफ। अब देखो पहले ना ये दोनों बेड जो था ना वो दोनों ज्वाइंट था, बट हम दोनों ने अलग कर दिया। एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं, वो मेरी रूममेट नहीं है, वो मेरी दी है जो अभी कैमरा मतलब जो अभी वीडियो शूट कर रही है। पहले वाली वीडियो में आप देख लेना, पहले जो मैं एक शेयर की थी hostel वाली वीडियोस, उसमें आप देख लेना दोनों जो बेड था ना वो हम दोनों ने मतलब सेट कर दिए थे, मतलब एक ही जगह दोनों था। बट अभी अभी के टाइम में ना दोनों अलग करना पड़ा, क्योंकि ना यहाँ तक हो जा रहा था दोनों बेड मिला के, बट काफ़ी ज़्यादा लंबा चल रहा था। वैसे भी मुझे रात को ना मतलब इतना छोटा, यार जब पता है आपको मैं घर से आई थी ना, बहुत छोटा बेड मिलता है अगर आप hostel में रहते हो तो आपको पता होगा। एंड ना मैं बार बार गिर भी जाती थी नीचे, क्योंकि मुझे बहुत लंबा चौड़ा बेड में सोने की आदत है, तो इसलिए हम लोग अलग भी कर लिए, आदत भी मेरा सही हो गया। और अलग से क्या हुआ, थोड़ा सा ना स्पेस हो गया बीच में, आप देख सकते हो, जिसमें कि होता क्या है, आ, जब भी मैं खाना खाती हूँ बहुत ज़्यादा पेट जब मेरा भारी हो जाता है तो ऐसे टहल सकती हूँ मैं आगे पीछे, दस कदम ही सही बट टहल तो सकती हूँ ना। तो ये ये अच्छा चीज़ यहाँ पे हो गया है। तो आप देख सकते हो इसका जो बेड एरिया है वो कुछ इस तरीके का है। यहाँ पे एक मोटू सा टेडी बियर रखा हुआ है, जो कि कुछ दिन पहले ही हम लोग बाय किए थे अमेज़न से। एंड uh, यहाँ पे ही मैं अपना सारा वीडियो शूट करती हूँ, जो भी होता है, लाइक स्पॉन्सरशिप वाला हो गया या फिर कोई बैठ के मतलब बनाना रहता है ना कि प्रॉपर एक मतलब बैकग्राउंड चाहिए मुझे, तो मैं यहीं पे बनाती हूँ। अब यहाँ पे मैं यहाँ पे बैठ के नहीं बना सकती हूँ, क्योंकि यहाँ तक ही मैं आती हूँ, मैं उतनी लंबी तो हूँ नहीं यार, जो सच है मैं वो बता रही हूँ। तो यहाँ पे ना मैं, मेरे पास कुछ नहीं है यहाँ पे बैठने के लिए। और ये जो टेबल है ना, अगर मैं इसको लगा के बैठूँ तो काफ़ी ज़्यादा ऊपर तक हो जाएगा, जो कि टेप वेप सब कुछ दिखने लगेगा। तो इसलिए ना मैं यहाँ पे इतना तक बाल्टी आ जाता है, तो बकेट लेके मैं यहाँ पे बैठती हूँ। और फिर वीडियो में लगता है ना कि मैं पता नहीं किस चीज़ पे बैठी हूँ, बट मैं बकेट पे बैठती हूँ यार, सोच नहीं सकते हो आप, वो सब मैं करती हूँ। <laughs> तो वहीं पे बैठ के मैं अच्छे से यहाँ पे वीडियो शूट करती हूँ, जो कि वीडियो में बड़ा अच्छा लगता है देखने में, बट सामने से नहीं लगता है, क्योंकि सामने से वैसे भी गेट बंद रहता है, कोई नहीं समझता।
Oh my God!
पे बैठ के मैं यहाँ पे बकेट लगा के आराम से वीडियो शूट करती हूँ, और वीडियो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, कुछ भी पता भी नहीं चलता है, है ना, जुगाड़ करना पड़ता है यार, मेरे पास बहुत दिमाग है। हाँ। <laughs>
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये?
और मेरी दी का आदत है, जब भी वो सोती है ना तो ऐसे लात फेंकती है, पैर अपना फेंकती है, तो गलती से भी एक दो दिन मेरे इस लाइट पे लगा तो मेरा स्टार ना टूट जाएगा, तो उसको मैं हमेशा याद दिलाती रहती हूँ, स्टार है दीदी सही से सोना। एंड इधर देख सकते हो एक वो हैंगर दिया हुआ है जिसमें कि कुछ नहीं हम लोग टांगते हैं, क्योंकि उधर यार कौन जाएगा लेने के लिए इस पे बेड पे चढ़ के। और ये जो आप फ्लावर देख रहे हो ये रोज़ का, वो मेरी दी अपने हाथों से बनाई है, काफ़ी कलाकार है वो। <laughs> उसका क्या हो जाता है वही है वो। एंड वो वहाँ पे लिखा हुआ है बी हैप्पी, हमेशा हंसते रहिए। सो यही है। एंड यहाँ पे कुछ फार्मूला वगैरह कुछ कुछ है, सो आप देख सकते हो।
room में ना आपको पूरा हर जगह मिलने वाला है क्योंकि मेरी दी ये कुछ कुछ करते रहती है। एंड हाँ, मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट आप देख सकते हो, मैं बोर्ड के पास ये दिखाना आपको भूल गई, ये भी मेरी दी पेड़ है ना, ये पेड़ ना मेरी दी अपने हाथों से बनाई है। जितना भी आता है ना फ्लिपकार्ट का, वो अमेज़न का जितना भी आता है वो ना बॉक्स वगैरह कार्डबोर्ड, सबसे ना यही सब करती रहती है भर दिन। देख सकते हो आप, लिटरली पूरा room मेरा भर जाने वाला है एक दिन ना एक दिन।
गजब बेइज्जती है।
इसके पास सोती हूँ तो बहुत सुकून मिलता है मुझे। हम्म। यहाँ पे आप देख सकते हो एक बड़ा सा यहाँ पे कार्डबोर्ड आपको मिल जाता है। इसमें ना ट्रॉली हम लोग मंगवाए थे तो वही था। तो गंदा कपड़ा जो भी हम लोग डेली यूज़ में पहनते हैं ना, अब एक दिन पहन के तो उसको धोना नहीं रहता है ना, और उतना कौन धोएगा यार, तो इसलिए ना हम लोग वो रखे हैं। और इसमें जो एक दो दिन का कपड़ा पहनते हैं जो कि पहनने लायक होता है ना, उस सबको इसके अंदर रखते हैं। एंड ऊपर से ये दो ब्लैंकेट रखा हुआ है, दी का ब्लैंकेट है। एंड ये बैग रहा college जाने वाला। एंड यहाँ पे बगल में आप देख सकते हो मेरा ट्राइपॉड यहाँ पे रहता है। एंड अभी रिंग लाइट वहाँ पे जल रहा है इसलिए, नहीं तो वो भी मैं यहीं पे रखती हूँ क्योंकि और घर में कहीं जगह है नहीं, मेरी दी उठा के कभी भी फेंक फेंक सकती है इसको, इसलिए हमेशा गिरते पड़ते रहता है। बोलती है रचना उठा के फेंक दूंगी मैं, इसलिए तो इसलिए संभाल के मैं कोने में से रखती हूँ, है ना, फेंक देगी तो। अब आते हैं इस वाले पार्ट में, <laughs> मेरे समझ में नहीं आ रहा है इसे दिखाना चाहिए या नहीं। इतना कचरा है ना इसके अंदर, इतना कचरा है, लिटरली पूरे room का जो कचरा है ना वो इसी में है। बोलो दी दिखाएं या नहीं? दिखा दे पक्का ना। कुछ भी पता है आपको, बहुत मेहनत लगी है घर को, मतलब सॉरी room को साफ करने में, अच्छे सब कुछ ऑर्गेनाइज करने में। बस इस पार्ट को ना हम लोग छोड़ दिए क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सामान रखा हुआ है इसके अंदर, बहुत सामान है। दिखाती हूँ फिर भी मैं आपको, प्लीज़ कोई कोई कुछ मत बोलना, कमेंट मत करना कुछ, इसके लिए मैं आपको दिखाती हूँ।
A few moments later.
तो आओ दिखाते हैं। सबसे ऊपर वाले रैक में आप देख सकते हो जितना कपड़ा हम लोग ना डेली यूज़ में पहनते हैं वो सारा यहाँ पे रखा हुआ है। एंड एक दो बेडशीट साइड में, टॉवल वगैरह सब कुछ यहाँ पे रखा हुआ है। एंड सेकंड वाला जो रैक है ना आप देख सकते हो थोड़ा सा हल्दी यहाँ पे है क्योंकि मैं लगाई थी कल इसलिए। और यहाँ पे परफ्यूम वगैरह जो भी मेरा स्किन केयर का सामान है वो सब रखा हुआ है। एंड साइड में थोड़े थोड़ा सा स्पेस बच रहा था तो उसमें हम लोगों ने भगवान जी को अच्छे से वो कर दिया है, आप देख सकते हो यहाँ पे पूजा पाठ भी मैं करती हूँ इसलिए। एंड थर्ड वाला रैक आप देख सकते हो, इसमें जो भी स्पॉन्सरशिप वाला सामान वगैरह आता है ना वो सब पूरा भरा हुआ रहता है। एंड अभी तो खाली हो गया, खैर बहुत ही ज़्यादा था, इसमें भी भरा था, इसमें भी भरा था, सब कुछ मतलब पूरे room में था बिखरा हुआ। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो यही सब सामान सब रखा हुआ है। यहाँ पे आलू भुजिया यही सब है यार, कुछ नहीं देखने लायक है।
सॉरी नीचे वाला जो रैक है ना उसमें पूरा बुक वगैरह भरा हुआ है, क्योंकि हम लोग के पास ना पहले वो वाला था, वो लकड़ी का नहीं आता है बुक स्टैंड रखने वाला, वो वाला था, बट room में ना स्पेस नहीं हो रहा था, टेबल टेबल चेयर भी लाना पड़ा, तो room में मतलब कहीं भी जगह ही नहीं हो रहा था रखने के लिए, इसलिए उसको हटाना पड़ा। एंड सारा कुछ ना रैक में रख दिए, वो बुक वगैरह जो भी था रखने वाला। एंड <laughs> पर्दा के पीछे क्या है, तो वही वाला सीन है यार। यहाँ पे बहुत सारा सामान इसमें रखी हूँ ना मैं, इसलिए इसमें पर्दा लगाना पड़ा, क्योंकि जो भी मेरे room में <laughs> आता था ना सबका नज़र सिर्फ यहीं पे रैक पे ही रहता था, क्योंकि पूरा room का सब कुछ रैक पे ही है। तो किसी का नज़र हम लोग से, जैसे कि कोई आता था बात नहीं करता था, सब मतलब रैक में ही सब देखते रहता था, झांकते रहता था, इसलिए पर्दा ही लगा दी। अब देखते रहो, है ना। <laughs> आप पर्दा के ऊपर भी देखना चाहोगे तो आइए मैं आपको दिखाती हूँ। तो थोड़ा सा कैमरा ऊपर करूँ तो सो, आप देख सकते हो वहाँ पे, खैर अभी तो खाली हो चुका है, कल परसों ना मेरे दिए उसमें का जितना भी था ना कार्डबोर्ड वगैरह जो भी प्रोडक्ट्स हम लोग के हमेशा आते ही रहते हैं, तो वो भी पूरा भर चुका था, उसमें पूरा दीवार में सट गया था। <laughs> लेकिन उसमें का जितना भी था ना वो सब फेंक के तीन चार बस रखी है वही कुछ कुछ बनाने के लिए, कलाकारी करने के लिए। और ये जो है वो ट्रॉली है, क्योंकि गंदा हो जाता है सारा कपड़ा वगैरह, इसलिए उस पर ना कोई ख़राब सा बेडशीट था ना, इसलिए उसे ऐसे फोल्ड मतलब दी मेरी कर दी। तो अब बात कर लेते हैं इस साइड वाले एरिया की। सो ये एरिया जो है ना वो मेरा फेवरेट एरिया है, क्योंकि यहाँ पे मैं मॉडलिंग करती हूँ, ऐसे ऐसे करती हूँ तो स्टाइल मारती हूँ एक तरह से बोल लो तो। वो जो भी आता है ना स्पॉन्सरशिप वाला, या फिर जो कोई मैं हॉल वीडियो वगैरह आप देखते होगे मैं बनाती हूँ, तो जो भी मतलब मतलब होता है ना ड्रेस पहन के अच्छे से दिखाना, वो मैं इस एरिया पे करती हूँ। वैसे नॉर्मली जो hostel में स्टूडेंट रहता है ना वो इस तरीके का डेकोरेशन वगैरह नहीं करके रखते हैं, बट मुझे करना पड़ता है। आप लोग को जैसे कि पता है कि मैं एक यूट्यूबर भी हूँ छोटी सी, इसलिए। सो ये वाला पार्ट ना मेरा बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है, और ये सब पहले नहीं था, अब उस दिन पहले ही ये सब लगाया है। सो, इसलिए आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक वो जो नहीं आते हैं मतलब क्या बोल सकते हैं नेट का कपड़ा वो है, एंड अंदर में आप देख सकते हो ये पेटल्स ग्रीन कलर के, जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं देखने में। एंड ये जो पूरा सेट है ना, ये पूरा सेट ही है, इसमें मैंने सिर्फ ये वाला जो पेटल्स है ना ये सिर्फ अलग से मैंने लगाया है इसमें, बाकी ये जो लाइट है और ये ये दोनों मुझे सेट मिला था अमेज़ोन से। सो, यहाँ पे देख सकते हो एक प्यारा सा डोरमेट है जिसपे कि मैं अपना जो भी होता है ना फुटवेयर हॉल्स वगैरह बनाने के लिए मुझे एक चाहिए था, इसलिए मैंने इसे परचेस किया है अमेज़ोन से, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो एक प्यारा सा आर्टिफिशियल प्लांट लगा के रखा है एक टेबल पे, जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है देखने में, बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगा था मुझे ये ऑनलाइन देखने देखने में। एंड इसे ना मैंने फ्लिपकार्ट से परचेस किया था, और इसके अंदर ना ये मैंने लाइट लगा के रखा है, आप देख सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है देखने में। एंड ये जो आप वाइट कलर का टेबल देख रहे हो ना, ये मैंने अमेज़ोन से परचेस किया था। ये मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगा था, इसलिए मैंने ये लिया, ताकि इस पर ना मतलब कोई भी प्रोडक्ट्स ऐसे रख के ना मैं अच्छे से दिखा सकूँ, कोई भी होता है ना स्पॉन्सरशिप वाला या कुछ भी अच्छे से दिखाने का, वही मैं इसलिए इसको मुझे लेना पड़ा।
ये वीडियो ना अपलोड करते ही मुझे पता है बहुत सारे यही कमेंट करने वाले हैं, बहुत सारे लोग कि दी आप जिस hostel में रहते हो उसका रेंट कितना है। तो इस hostel का जो चार्ज है ना वो है फाइव थाउजेंड रुपीज़। सो या यही था मेरा एक प्यारा सा छोटा सा hostel room. आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अमेजिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thank you.